So hello guys, good morning. कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों अगर आप लोग BlueStacks को स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को इशू देखने को मिल रहा है कि पॉपअप आ रहा है can not start BlueStacks please send a report, तो ऐसे में दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, आप लोगों को इस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करना है उसके मैं आपको इस वीडियो में दो तरीके बताऊंगा जिससे आप लोग इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं और BlueStacks को अपने पीसी में या फिर लैपटॉप में चला सकते हैं और उसमें आप लोग Free Fire या फिर दूसरी गेमों को इंस्टॉल करके खेल सकते हैं। तो बिना स्किप करे वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो Subscribe जरूर कर लेना, क्योंकि आप में से काफी सारे लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन Like नहीं करते हैं और ना ही Subscribe करते हैं। तो भाई सबसे पहले आप लोग ये कर लेना जिसने भी नहीं करा है। अब चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आपको इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए क्या करना है। मुझे तो भाई ये वाला इशू कभी देखने को नहीं मिला है अभी तक, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ, तो बने रहिए इस वीडियो में। सबसे पहले मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ इसे, और ये दोस्तों BlueStacks 5 चालू है। तो BlueStacks 5 में दोस्तों ज्यादातर लोगों को ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को क्या करना है कि ये जो BlueStacks 5 multi instance manager जो भी होगा, जब आप लोग इसे इंस्टॉल करोगे तो ये दो एप्लीकेशन इंस्टॉल होंगे। तो आप लोगों को भाई ये वाला जो है BlueStacks 5 multi instance manager इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद भाइयों यहाँ पर आप लोगों को एक सेटिंग करनी है। अगर सेटिंग नहीं करना चाहते हैं तो दूसरा तरीका क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो भी BlueStacks इंस्टॉल होगा, जैसे कि ये है, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा BlueStacks मल्टी इंस्टेंस मैनेजर में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को जाना है और यहाँ पर भाइयों काफी सारे लोगों का ये हाई होगा, 4 में होगा। लेकिन अगर आपका Processor भाइयों कम है, उसमें कोर कम है, जैसे कि आपका Processor भाइयों 2 कोर वाला है तो उसमें आप लोग लो कर दीजिए, 1 कोर कर दीजिए, या फिर आपका Processor 4 कोर वाला है तो 2 कर दीजिए। आपके Processor में जितने भी कोर हो उसके मुताबिक आपको कम करते जाना है। और आप लोग भाइयों कोर कैसे चेक करोगे, चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि काफी सारे लोगों को ये इशू देखने को मिलता है। तो यहाँ पर भाइयों सबसे पहले मैं सेटिंग बता देता हूँ, फिर इसके बाद मैं आपको कोर वाला बताता हूँ कि कैसे चेक करोगे। तो यहाँ पर दोस्तों मेरे पीसी में 4 कोर है तो मैं मीडियम कर दूंगा। उसके बाद भाइयों मेमोरी एलोकेशन, तो यहाँ पर भाई मेरे पीसी में आठ जीबी RAM है, लेकिन भाई मैं मीडियम रखता हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि RAM काफी जगहों पे यूज होती है। तो हम लोग 2 कर देंगे। 2 करने के बाद भाई वहाँ पर सेव कर देना है। ऑलरेडी भाई मेरा सेव है, अगर मैं कर दूंगा 4 तो यहाँ पर सेव का ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन आपको भाई 2 कर देना है अगर 4 है तो। उसके बाद भाई आपको डिस्प्ले में आना है। जब भाई आप लोग सेव पे क्लिक करेंगे, जैसे मैं आपको एग्जांपल के जरिए दिखा रहा हूँ, जैसे कि मैं लॉक कर देता हूँ और सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद भाई वो निकल जाएगा। तो दोबारा से आपको सेटिंग में जाना है और दोबारा से भाई मैं यहाँ पर कर देता हूँ ताकि कोई इशू ना हो बाद में मुझे। तो मैंने दोस्तों ये कर दिया सेटिंग। आपके पीसी में जितने भी कोर हो, जितने भी RAM हो, उससे कम RAM आपको चूज करनी है। उसके बाद आपको डिस्प्ले में जाना है और आप लोगों को भाई ये वाला जो है सोलह सौ बाई नौ सौ ये आपको चूज कर लेना है और सेव कर देना है। तो दोबारा से रिस्टार्ट हो जाएगा। ये तो भाई वो पहला तरीका हो गया, लेकिन फिर भी दोस्तों ये प्रॉब्लम आप लोगों को आ रही है। तो यहाँ पर आप लोगों को भाई नीचे की ओर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इंस्टेंस। तो अगर आपने अपडेट नहीं करा होगा तो आप लोगों को भाई ये वाला जो इंस्टेंस है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर भाई इंस्टेंस पे क्लिक करना है और यहाँ पर फ्रेश इंस्टेंस पे हमें जाना है। यहाँ पर आने के बाद भाई आपका पीसी 32 बिट का है, 64 बिट का है, वो आप लोग चूज कर लीजिए और नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद भाइयों यहाँ पर आप लोगों को आपके पीसी के मुताबिक जितने भी कोर है उससे कम कोर चूज करने हैं। उसके बाद भाइयों आपको करना है RAM चूज। उसके बाद भाइयों आप लोग इसे सेम ही रहने दे, फिर आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। डाउनलोड पे आप लोग क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि यहाँ पर भाइयों जो दूसरा ब्लूस्टैक 2 नाम से ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और यहाँ से भाइयों ये जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा इसे आप लोग भाइयों यूज कर पाओगे। जैसे कि BlueStacks 5 1 है तो यहाँ पर BlueStacks 5 दूसरा एक आइकन बन के आ जाएगा, ऐसा ही सेम टू सेम। तो आप लोग भाई उसे ओपन करके उसमें गेम खेल सकते हैं और उसमें आपको ये इशू नहीं आएगा। तो ये भाइयों दो तरीके हो गए। और अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको कोर कैसे चेक करना है। जैसे कि भाइयों डाउनलोडिंग हो रही है तो मैं इसे क्लोज करना चाहता हूँ तो क्लोज कर देता हूँ। आप लोग डाउनलोड कर लेना अगर आपको इशू आ रहा है तो। अगर इस तरीके से सॉल्व नहीं हो रहा है जाने के बाद तो आपको दूसरा इंस्टेंट बना लेना है, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि कोर आप लोग कैसे चेक करोगे। तो इसके लिए भाई आपको क्या करना है कि आपके कीबोर्ड में आप लोगों को control plus alt plus delete आपको क्लिक करना है एक साथ। तो इसे मैं क्लोज कर देता हूँ कोर चेक करने के लिए control plus alt plus delete. ये करने के बाद भाई वो टास्क मैनेजर हमारे सामने आ जाएगा, या फिर आप लोग सिंपली यहाँ से टास्क मैनेजर सर्च करोगे, टास्क मैनेजर, तो भी आप लोग कर पाओगे, बहुत इजी है। तो यहाँ पर आने के बाद भाई आपको जाना है परफॉर्मेंस में और यहाँ पर जाना है आप लोगों को सीपीयू में। तो यहाँ पर आप लोगों को दिख जाएगा कि आपके पीसी में कितने कोर है, आपके लैपटॉप में कितने कोर है। आप लोग नीचे देख लीजिए, यहाँ पर लिखा होगा कोर 4। तो हमारे पीसी में भाई 4 कोर है, ये रहा, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो भाई कुछ इस तरीके से आप लोग अपने पीसी के कोर चेक कर सकते हो और उसमें यूज करके अपने BlueStacks 5 की जो प्रॉब्लम है उसे सोल्व कर सकते हो।